एगाईज, वासाब Top इस वीडियो में आज आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने फोन में जो प्रॉबल्म्स हो दिये हैं जैसे कि बहुत सारे आप इंस्टॉल करते हो तो उसके डीटा बहुत सारे इप्लीकेशन होता है तो उसका बहुत सारा application hacker भी बनाते हैं तो ऐसे में आपके phone का data hack हो रहा है या उसे कैसे बचाएं या फिर दूसरा option देखिए आपके साथ होता क्या है आप अपने phone में बहुत सारे application को जब आप install करते हो तो उसमें कुछ data वगरे होती है जिसे कि आपका phone internally वो सब hack होते रहता है जो आपको पता नहीं चलता है कि इस video में आपको वो सब problem खत्म कर दूँगा और इससे जो है आप अपने phone के problem को सभी hacking वाला कोई अगर app है तो रिमूव हो जाएगा कोई data है तो रिमूव हो जाएगा और दोस्तों आपको पता नहीं है तो hacking के कारण phone hitting भी होता है बहुत कर दीजेगा वीडियो को शेर कर दें और नीचे वीडियो के नीचे आपको कमेंट कर देनी है बेस्ट ट्रिक या फिर न्यू ट्रिक जरूर कमेंट कर दें आपको चाहिए होगा यह software मैंने इसका download link दे रखा है description में वहां से आप download कर लीजेगा open करेंगे तो आपको यह get started क लिए बोलेगा तो आपको get started करनी है फिर आपको नीचे देखना है दोस्तों और थोड़ा सा wait करना है उसके बाद देखेंगे यह basic version of grade version बोलता है तो आप grade version में आपको कुछ पैसे अगरे लगेंगे लेकिन मैं आपको suggest करूँगा पैसे मत paid किजिए free में use किजिए basic version आपक यार बताया है जिससे कि अपने phone का phone को और ज्यादा fast कर सकते हो तो देखें सबसे पहले निमर तो यहाँ पर आपको scan now for hidden threat आपको यह कर देनी है और यह कर देने के बाद थोड़ा सा यहाँ कर देना है permission को allow कर देंगे तो यहाँ पे यह जो है scanning सुरू करेगा तो scanning में थोड यहाँ पर scan होगा और यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ आपको बता रहा है scanning your apps सब यहाँ पर जो 200-300 आपके phone में जितने application है सब scan को यहाँ पर पाया गया है found to risk यहाँ पर दो problem जो है find किया गया है तो अभी हम उसे ठीक करेंगे लेकिन पहले और भी problem को यहाँ पर ढूं लेकिन अब यह mobile के लिए भी आता है और यह देखिए हम सब को जानना जरूरी है क्योंकि पता नहीं है आपको आपके phone में कोई ऐसी वीडियो है तो वो लीक हो सकती है तो ऐसे में यह सब करना जरूरी है किसी का photo है तो वो भी लीक हो जाएगा तो मतलब problem में फज सकते हो त यहाँ पर देखिए और मोंस्ट यह सकैनिंग यॉर एप सब यह हो रहा है तो यह देखिए यहाँ पर two risks found हुआ और यह देखिए यहाँ यहाँ पर usb debugging enable और web still is off इसे हम enable कर देंगे यहाँ पर back करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले resolve पर click करेंगे यह देखिए ना Resolve पर क्लिक करेंगे USB debugging नीचे दिखिए है इसे हम off कर देंगे इसे आपको off कर देनी है इस तरह से और इस तरह से दिखिए हमारा जो phone है वो अब secure हो चुका है तो यहाँ पर इस तरह से अपने phone को आप secure बना सकते हैं और यहाँ पर देखिए boost RAM मिलता है clean junk मिलता है तो यह दोनों must important दोस्तों यहाँ पर grant permission कर देनी है तो इसका थोड़ा सा इंतियार करना है यहाँ पर और यह देखिए grant permission हमने किया और अवर्ष security और इसे on कर देनी है अब यह देखिए यह जो है यहाँ पर फोन काफे ज्यादा ठीक हो गया और यहाँ पर clean junk कर देनी है clean junk कर देंगे तो यहाँ थोड़ा सा वक्त लगेगा और इसमें सारे storage को analyze किया जाता है और फिर आपके फोन में यह performance ऐसा बढ़ेगा कि आप भी चौक जाओगा यहाँ पर देखिए safe करने के लिए clean कर आय करने के लिए तो हम यहाँ पर clean junk कर देंगे उसके बाद आपका storage भी खाली हो गया फोन का hitting problem भी ठीक हो गया फोन में जो virus बगेर थे वो भी खतम हो चुका है अब last note the list आपको मैं कहना चाहूंगा कि यह application आप पर फोन में RAM है तब इसको रखो नहीं तो इससे delete करो और फिर 6 महीने 2 महीने जब आपका phone hang करे hit करे तब इससे आप install कर लो तब यह दिखो यार कितना फाइदा इसका होता है और इस video को like कर देना है ताकि और भी लोग जाने और हमें बताइए वीडियो के नीचे आपको कैसा लगा कमेंट करके आप कौन सा phone चलाते है यह भी कमेंट करें और इस wallpaper का आपको link चाहिए तो मैं इसका download link भी दे दूँगा तो thank you watching चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा क्योंकि इससे भी योडिफुल जानकारी वाली वीडियो में बनाते रहता हूं बाई